हाय फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। आज हम आप लोगों को इस डायपर के बारे में डिटेल से बताएंगे कि किस तरह से आपको इसको यूज़ करना है और इसके ख़र्चे को किस तरह से आप सीमित कर सकती हैं। जैसा कि आप सभी को मालूम है कि अगर छोटा बेबी हो तो उसके लिए डायपर बहुत ज़रूरी होता है। इतना ज़रूरी होता है कि आप एक वक्त के खाने को तो रोक सकती हैं, लेकिन पर डायपर के खर्चे को कोई नहीं रोक सकता। तो कोई भी मीडियम, स्मॉल, लार्ज तीन साइज़ में आता है। हर साइज़ में रेट एक होता है, लेकिन पीस कम ज़्यादा होती है। लेकिन इस खर्चे को उठाना एक मामूली से इंसान के लिए बहुत मुश्किल होता है, जो कि एक मिडिल क्लास फैमिली से हो उनको डेली यूज़ करना थोड़ा मुश्किल होता है। उसके लिए घर पे लेडीज़ जो हैं अक्सर ऐसे ऐसे जुगाड़ लगाती रहती हैं, घरेलू डायपर बना करके या कोई भी इस तरह के डायपर का यूज़ करके। तो इस डायपर को दो बार आप यूज़ कर सकती हैं, वो किस तरह से उसके बारे में आपको डिटेल से बात करके बताऊंगी और उसका फुल रिव्यू दूंगी कि किस तरह से आप इसको दोबारा यूज़ कर सकती हैं।
थोड़ा आगे
तो जैसा कि मैंने इतने सारे डायपर को रख लिया है, इन सारे डायपर को अगर आप यूज़ करें तो कितने दिन आपको काम आएगा? मुश्किल से एक से दो दिन आपको इतना डायपर काम आएगा। बच्चे जिस तरह के हों, जितने सुसु करते हों, उस हिसाब से इसकी गिनती की कोई सीमा नहीं होती कि आप दिन भर में कितना यूज़ कर सकती हैं। चार, पाँच, छः, सात जितना भी यूज़ कर लें सारा कम है। तो डेली का पचास से लेकर सौ तक आपका खर्चा आ जाता है, जो कि मिडिल क्लास की फैमिली के लोग इसको अफोर्ड नहीं कर सकते। तो इसको आप एक बार शादी वगैरह में लगा करके यूज़ कर सकती हैं, फिर री-यूज़ इसका किस तरह से करें उसको आप घर पे डेली इसका यूज़ कर सकती हैं। जैसा कि इसका वेलक्रो बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल होता है और इतना जल्दी ये ख़राब नहीं होता। और इसके ये जो ऊपर के नेपीज़ होते हैं ना, वो भी बहुत अच्छे होते हैं, सॉफ्ट होते हैं और इतना जल्दी वो भी ख़राब नहीं होते। इसको आप डेली यूज़ कर सकती हैं। तो इसको किस तरह से यूज़ करना है वो सारी चीज़ें आपको मैं डिटेल से बताऊंगी। जैसा कि ये नीचे का जो पोर्शन है ना, ये इतना जल्दी ख़राब नहीं होता। तो अगर आपको यूज़ करना है तो पहले आप इसको शादी वगैरह, फंक्शन वगैरह या घर में भी आप डेली यूज़ करती हैं तो एक दो पीस ही यूज़ करें, फिर उसके बाद इसका री-यूज़ करें।
ऐसे भी फ़ोटो खींचना पड़ेगा पानी डालेंगे तो।
तो जैसा कि मैंने ले लिया है एक गिलास पानी, ये मैंने एक गिलास पानी लिया है, इसको मुझे इस पर डाल देना है। जैसा कि आप बच्चे को यूज़ करते हैं तो उसको सुसु वगैरह से भीगने के बाद ये फुल टाइट हो जाता है, यानी कि फूल जाता है। उसी तरह से मुझे पानी को डाल डाल के इसको पूरी तरह से फुला लेना है। तो देखिए मैंने इसको इस पर पानी को डालना शुरू कर दिया है। इस पर मुझे धीरे-धीरे करके पूरे ग्लास का पानी डाल देना है। हमें ये देखना है कि बच्चे कितनी ज़्यादा सुसु करते हैं और ये कितना ज़्यादा अपने अपने अंदर सोक करता है। तो आप देख सकती हैं काफ़ी ज़्यादा हैवी हो गया है वज़न में, और ये बाकी जगह जो सूखी है वहाँ सारी जगह मुझे पानी को डालते जाना है।
नीचे।
तो देखिए मैंने थोड़ा सा पानी अभी बचाया हुआ है, लेकिन मैं इसको थोड़ी देर में इस पानी को भी डाल दूंगी। मैंने इतना पानी डाल दिया है और थोड़ा सा पानी बचा है। जैसे जैसे ये फूलता जाएगा वैसे वैसे मैं पानी को इसमें बढ़ाती जाऊंगी। और मुझे आज ये देखना है कि कितने गिलास पानी ये अपने अंदर सोक कर सकता है।
हो गई।
तो आप देख सकती हैं ये काफ़ी ज़्यादा हैवी हो गया है, बहुत ज़्यादा वज़न हो गया है। इसमें मुझे और भी पानी डालना है। तो देखिए मैंने जो पानी बचाया था इस पानी को भी मैं इस पर डाल दूँगी।
जहाँ जहाँ सूखा हो वहाँ वहाँ मैंने पानी को डाल दिया है।
बंद करें।
तो इस तरह से देखिए मैंने टोटल एक गिलास पानी डाल दिया है और ये हमारा गिलास खाली हो गया है। अब इसमें हमें हाफ ग्लास और पानी लेना है, वो मैं थोड़ी देर में पानी डालूंगी, जैसा कि ये फूलता जाएगा उसके बाद मैं इसमें हाफ ग्लास और पानी डालूंगी। आप देख सकती हैं कि इसका वज़न धीरे धीरे बढ़ता जा रहा है।
बंद करो थोड़ा सा।
तो देखिए मैंने हाफ ग्लास पानी और ले लिया है, इतना पानी मैंने और ले लिया है, इसे भी मुझे इस पर डाल देना है। मुझे ये देखना है कि बच्चे दो से तीन घंटे तक इस डायपर में रहते हैं तो कितना ज़्यादा सुसु वो करते हैं कि इसमें पूरा का पूरा सोख हो जाता है। तो देखिए मैंने धीरे धीरे करके डेढ़ गिलास, तो ये मेरा पूरा पानी फिनिश हो गया। मैंने डेढ़ गिलास पानी इसमें पूरा डाल दिया है। अब आप देख सकती हैं कि ये मैंने डेढ़ गिलास पानी डाला है तो ये हमारे डायपर का वज़न कितना ज़्यादा हो गया है। हमारा हर जगह पानी इसमें फुल हो चुका है।
बंद करो।
हो गए।
तो अब ये पूरी तरह से फूल चुका है। आप देख सकती हैं कि ये कितना ज़्यादा हैवी हो गया है। इतनी हैवी लेकर के बच्चे घूमते फिरते रहते हैं आराम से, उनको कोई भी टेंशन नहीं होती। तो आप इसका रीयूज़ किस तरह से कर सकती हैं, तो देखिए ये जो साइड से ये ये नेपिस लगी हुई है, इसे आप यहाँ से कट करें। एक सीज़र की हेल्प से यहाँ से आप इसके बारीक से कॉटन को कट करें। तो देखिए मैंने यहाँ तक इसे कट कर दिया है। ये हमें पूरा जहाँ तक इसमें कॉटन लगा हुआ है ये पूरा हमें इस तरह से कट कर देना है। पूरी फिनिशिंग के साथ हमें कट करना है, ऐसा नहीं कि हमें इसके अंदर कॉटन को छोड़ना है। तो देखिए मैंने इस तरह से इसको घुमा घुमा करके इसकी कटिंग की है। ये ध्यान देना है आपको कि नीचे वाला पार्ट नहीं कटना चाहिए, बस ऊपर वाला पार्ट हमें धीरे धीरे इस तरह से कट कर लेना है।
रुई कैसी है?
हम्म ऐसे ही रहती है।
अब आप देख सकती हैं कि मैंने ये जो कटिंग की है इसके अंदर ये जो फिरोज़ी कलर का कॉटन लगा हुआ है
ऐसा भी थंबनेल पे लग सकता है देखो ना।
नहीं वो पानी गिरा नहीं सही रहेगा।
ये अलग से होता है।
हम्म।
देखिए आप देख सकती हैं ये हर डायपर में लगा हुआ होता
बंद करे थोड़ा।
नहीं रुको।
है क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा सुसु को अंदर सोख कर लेता है, जो कि बच्चों को गीला करने से बचाता है। अब उसके बाद आप देख सकती हैं ये सारे कॉटन जो है ये फूल चुके हैं, पूरी तरह से ये फूल के एकदम से भर चुके हैं। इन सारे को हमें इस तरह से करके निकाल लेना है। देखिए इतने सारे कॉटन मैंने निकाल दिए हैं। इन सभी को हमें अच्छी तरह से निकाल के बाहर कर देना है, इन यानी कि इनको फेंक देना है, ये हमारे कोई काम का नहीं है।
पता नहीं क्यों लग रहा है पेशाब निकल रही है लग रहा है पानी।
तो देखिए मैंने इस तरह से पूरा इकट्ठा कर लिया है, यानी कि मैंने जितना भी कॉटन था सारे को सारे को हमने एक जगह करके पूरा साफ़ कर दिया है।
बंद करो।
अब ये हमारा पूरी तरह से बीच का एरिया खाली हो चुका है और ये बिल्कुल ये डायपर जैसे बन के रेडी है, यानी कि डायपर की जगह आप यूज़ कर सकती हैं इसको। ये फुल डायपर हमारा बन के तैयार है। अगर आपको ये वाला डायपर यूज़ करना है तो आप इसको यूज़ करने के बाद फिर इस तरह से भी आप यूज़ कर सकती हैं। देखिए मैंने कपड़े की इस तरह से गद्दी बना ली है, इसे बीच में इस तरह से रखना है और बेबी को लेटा करके इस तरह से रख करके वेलक्रो को लगा देना है।
ये आपका दो से तीन घंटे आराम से चलेगा।
अंदर कुछ लगाना होगा ना।
अगर कपड़ा थोड़ा हैवी हो, थोड़ा
कपड़वा लगाना
रुई
मतलब मोटा सा हो और सॉफ्ट हो,
कुछ नहीं।
हो गई।
हमें हमेशा बच्चों के लिए सॉफ्ट कपड़ा ही यूज़ करना चाहिए, बिल्कुल मुलायम सा।
ऐसे ही अब मुन्नू लोग कितना लगाते थे।
निकाल के।
हाँ
तो देखिए बहुत ही कंफर्टेबल रहता है। जिस तरह से आप डायपर को लगा के टेंशन फ्री हो जाती हैं, सेम वही चीज़ है, बस हमें कॉटन की जगह इसमें कपड़े को यूज़ करना है। तो इस तरह से आपकी अगर ये गद्दी ख़राब हो जाए, भीग जाए, तो फिर इसको आप हटा करके फिर दूसरी गद्दी लगा करके इसको दिन भर यूज़ कर सकती हैं। ये बहुत ही ज़्यादा कंफर्टेबल है क्योंकि मैं भी इस काम को कर चुकी हूँ।
बंद करो।
तो इस तरह से करना बहुत आसान है और बहुत ही कंफर्टेबल है और अपने ढेर सारे पैसों की बचत भी कर सकती हैं।
हो गई।
जैसा कि आप देख सकती हैं कि ये डायपर है, ये तो बिल्कुल चपटा सा है। अगर इसमें बच्चों की सुसु भर जाए तो ये काफ़ी ज़्यादा फूल के हैवी हो
वही भी पहना।
हम्म।
जाएगा। तो सेम वही कंडीशन मैंने पानी डाल के इसको बनाया था, उसी तरह से मैंने पानी डाल के इसको फुला लिया था। फिर मैंने इसको कट करके सारे कॉटन को निकाल के बाहर फेंक दिया और यह बीच वाला जो एरिया है मैंने बिल्कुल डायपर जैसे बना करके इसको छोड़ दिया है। तो आप भी घर पे इस तरह से डायपर को कट करके इसका रीयूज़ कर सकती हैं। इसको दिन भर में आप जितनी बार चाहें यूज़ कर लें, जितना भी डायपर हो आप कोई भी डायपर ना फेंकें, आप उसी तरह से इसको कट करें, यूज़ करें। इसका वेलक्रो भी बहुत अच्छा होता है। इस तरह से गद्दी बना लें, चार पांच गद्दियाँ दिन भर आपको काम देती रहें। तो I hope कि आज की मेरी डायपर की यह रिव्यू आपको बहुत पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।
पॉज करो।
अगले वीडियो में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।